हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा यदि पशुओं के थन कट फट व घाव हो जाएं तो क्या इलाज करना चाहिए। यदि पशुओं के थन बिना इंजेक्शन के द्वारा भी आप अपने पशुओं के यदि थनों में इस तरह की दिक्कत हो जाती है, कहीं पर कट जाते हैं, कहीं पर घाव हो जाता है, कहीं पर फट जाते हैं या कहीं पर चीरा लग जाता है, तो उस स्थिति में पशुओं को क्या दे करके पशुओं को ठीक किया जाता है पूरी डिटेल से बताऊंगा। रही बात ऐसा क्यों होता है इसके बारे में बताऊंगा, तो वीडियो लंबी हो सकती है, स्किप करके मैं देखना, पूरा देखना। जो इस चैनल पर अभी नए आए हैं या पहली बार आप इस चैनल से जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं, क्योंकि इस चैनल पर पता है कि आपको सही और सटीक जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि चाहे गाय हो या भैंस हो या भेड़ हो या बकरी, पशुओं के थन कैसे भी कट सकते हैं। रही बात दूध निकालते समय भी, यदि जैसे छोटा बछड़ा है तो उसके काटने से भी थनों के अंदर घाव हो सकता है। इसी के साथ साथ यदि जब दूध निकालते हैं तो दूध निकालने के दौरान यदि नाखून बड़े हैं तो नाखून यदि लग जाते हैं तो उसकी वजह से भी पशुओं के थन हैं वह कट जाते हैं। तो इसके बेस पर आप नाखून बड़े नहीं होने चाहिए यदि थन से दूध निकाल रहे हैं तो कई बार हो जाता है। रही बात कई बार जो हाथ में अंगूठी रहती है पहने रखते हैं तो अंगूठी भी पशुओं के थन में रगड़ के लगने से कई बार इस तरह की दिक्कत हो जाती है। रही बात पशुओं के थन कटना व फटना कई भी कारण हो सकता है, या तो ज़्यादा सर्दी है तो सर्दी की वजह से जो ठंडी हवा चलती है उसकी वजह से भी पशुओं के थन है वह फटना स्टार्ट हो जाते हैं। इसी के साथ साथ गर्मियों में भी इस तरह की दिक्कत होती है कि ज़्यादा लू की चपेट में यदि पशुओं के थन आते हैं तो उसकी वजह से भी कट जाते हैं, फट जाते हैं। रही बात यदि पशुओं में यदि पशु का जो पैर है या दूसरे पशु एक जगह कई पशु बंधे हुए हैं तो दूसरे पशु के पैर यदि उसके थन पर टिक जाए तो उनके खुर से भी पशु के थन है वह कट जाते हैं। रही बात जो छोटी जैसे भेड़ बकरियां हैं वो यदि वो चारागाह में चराने के लिए जाते हैं तो तार में जो कंटीले तार होते हैं उनमें ए, जो थन है वो लग जाता है तो उसकी वजह से भी उनके थन फट जाते हैं। यानी कारण कोई भी हो, कैसे भी हो, यदि पशुओं के थन पड़ जाते हैं तो पहले तो है उनका यदि आप जहाँ तक हो सकते हैं उसका समाधान करें, पशु में थन न फटे। यदि किसी कारणवश यदि चोट लग गई उसकी वजह से हुआ या कोई भी कारण हुआ उसकी वजह से यदि पशुओं के थन फट गए हैं तो उसके लिए क्या करना चाहिए, कौन सी ऐसी दवा का उपयोग करना चाहिए जिससे कि पशु के थन ठीक हो जाएं और किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो। तो कौन सी इस तरह की दवा आती है वह आपको मैं कुछ पाउडर व ऑइंटमेंट के बारे में बताऊंगा, उससे आप अपने पशु के थन ठीक कर सकते हैं। वह मैं आपको मेरी टेबल पर लेकर के जो आपको मेरी टेबल के ऊपर दिख रहे हैं, उस तरह की ऑइंटमेंट का प्रयोग करके आप अपने पशुओं को ठीक कर सकते हैं। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि यदि पशु में यदि थन कट जाता है, घाव हो जाता है, तो क्या होता है कि पशु में वहाँ पर जैसे मिट्टी लग जाती है तो उसके बाद में उसको साफ़ करना होता है। तो साफ़ करने के तौर पर आपको पोटेशियम जो परमैंगनेट आता है पाउडर, जिस प्रकार से ये Pottasium permganate powder है जो आपको दिख रहा है, इस पाउडर का प्रयोग किया जाता है। इस पाउडर को क्या करना है, आपको थोड़ा सा ये पाउडर लेना है, थोड़ा सा पाउडर लेकर के उसका कुछ भाग पानी में डाल लेना है और उस जिससे लाल दवा के रूप में हो जाएगा, तो इसको आप पशुओं के थन को अच्छी तरह से इस पानी से साफ कर लेना है। सबसे पहले तो आपको पोटेशियम परमैंगनेट पानी में डालना है, घाव पर नहीं लगाना है, भूल कर भी ये ध्यान रखना है। जो ये पाउडर आता है, जो इसमें ये पाउडर आता है लाल लाल रंग का किसले पाउडर आता है, इस पाउडर को, सूखे पाउडर को कभी भी पशुओं के थन में यदि घाव हो गया है तो वहाँ पर भूल कर भी नहीं लगाना है। इसको लगाना है आपको थोड़ा बहुत पानी लेना है, पानी के अंदर थोड़ा सा पोटेशियम परमैंगनेट का कुछ भाग डालना है पाउडर का। पानी यदि लाल हो जाए तब उसके थन को अच्छी तरह से साफ कर लेना है। इसलिए शुरुआती स्टेज में तो आपको पोटेशियम परमैंगनेट प्रयोग करना है। फिर आप उसके ऊपर कोई भी जिस प्रकार से ऑइंटमेंट है या पाउडर है उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन यदि आप पाउडर प्रयोग करें, पोटेशियम परमैंगनेट साफ कर लिया, यदि पशुओं में घाव हो गया, कट गया, घाव हो गया तो मैं आपको ऑइंटमेंट बताऊंगा। यदि कट गया, फट गया है यदि पशुओं में, तो वहाँ पर आप जिंक ऑक्साइड जो पाउडर आता है, एक जिंक ऑक्साइड, इस पाउडर का प्रयोग कर सकते हैं। जो कि ये जिंक ऑक्साइड एक सफ़ेद किसले रूप में आता है। देखो इस तरह का ये एक पाउडर आता है सफ़ेद रंग का। तो इस पाउडर को क्या करना है, ये सबसे अच्छा रिजल्ट मिलता है जब पशुओं का थन में क्या हो जाता है कि फट जाता है या कट जाता है, ज़्यादा घाव नहीं रहता है, तो आप उस स्थिति में इस पाउडर को क्या करना है कि जो देसी घी होता है, देसी घी में आपको इस पाउडर को मिला लेना है, एक लेप सा बना लेना है, देसी घी में मिला करके एक लेप बना करके और उस पशु के थन पर कर देना है। इस तरह से आप अपने पशुओं में सुबह और शाम दूध निकालने के बाद में इस तरह से यदि जिंक ऑक्साइड का प्रयोग करेंगे तो किसी भी कंडीशन में यदि पशुओं के थन कटे हैं, फटे हैं तो ठीक हो जाएंगे। बहुत ही जल्दी पशुओं के थन कटना फटना तरह की दिक्कत है तो ठीक हो जाएंगे। रही बात ये घाव भरने में भी मददगार साबित होता है यदि जिंक ऑक्साइड जो पाउडर आता है, ये भी आप प्रयोग कर सकते हैं। ज़्यादा खर्चा आता नहीं है, Zinc Oxide Powder ज़्यादा महंगा नहीं आता है, जो कि आपको कहीं पर भी मिल जाएगा। फिर यदि आपको उसमें बेटर रिजल्ट लेना है तो आपको कोई भी ऑइंटमेंट क्रीम आती है उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। जिस तरह से आप चरमिल है, इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये एक आयुर्वेदिक ऑइंटमेंट आती है, ये भी बहुत ही अच्छी है, किसी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, तो आप इस ऑइंटमेंट का प्रयोग कर सकते हैं जो इस तरह की ये ऑइंटमेंट आती है। ये भी आप पशुओं में जिस प्रकार से आपने पोटेशियम परमैंगनेट से थन को साफ किया, उसके बाद में आप सुबह और शाम ये किसी भी तरह का स्किन से संबंधित कोई भी इन्फेक्शन है या घाव हो गया है शरीर के कहीं पर भी, तो भी आप इस चर्मिल का प्रयोग कर सकते हैं। पशुओं के लिए ये सेफ भी रहती है, तो आप इसका भी प्रयोग अपने पशुओं में करवाएं। यदि आपको इससे बेटर यदि रिजल्ट लेना है, अच्छी ऑइंटमेंट का प्रयोग करना है, पशुओं के थन में यदि घाव हो गए हैं, कट गए फट गए हैं, जल्दी यदि घाव को भरना है, तो आप कुछ इस तरह की जो एंटीबायोटिक जो ऑइंटमेंट आती है उस ऑइंटमेंट का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। जिस तरह से एक कूलमेक आती है जिसके अंदर साल्ट है, बोरिक एसिड, जिंक ऑक्साइड, जो मैंने जिंक ऑक्साइड दिखाया था वह, और सिट्रीमाइड है जो आपको दिख रहा है, हिमोसल्फाइड आइडोफॉर्म, ये ऑइंटमेंट भी पशुओं के लिए बहुत ही अच्छी है। यदि पशुओं में थन में कट जाते हैं, फट जाते हैं, घाव हो जाते हैं, पशुओं के जल्दी को घाव को भरने के लिए इस ऑइंटमेंट का अन्य ऑइंटमेंट है उनसे बेटर रिजल्ट देखने को मिलता है, जो इस तरह की ये ऑइंटमेंट आती है। तो ये भी आप अपने पशुओं में प्रयोग करवा सकते हैं। रही बात ये आपको कहीं पर भी किसी भी क्षेत्र में मिल जाएगी। लगाना आपको सुबह और शाम है। दूध देने वाले पशुओं में यदि पशु दूध नहीं दे रहा है, यदि फिर भी यदि पशु के थन कट गए हैं, फट गए हैं, तो भी आपको सुबह और शाम पोटेशियम परमैंगनेट यानी लाल दवा से साफ करें। उसके बाद में यदि साफ हो जाता है तो फिर आप ये ऑइंटमेंट लगाएं, तो आपके पशुओं में घाव अच्छी तरह से साफ हो जाएंगे और पशुओं को रिलीफ भी मिल जाएगी। रही बात आपको सावधानी जो मैंने बताई है, वह सावधानी आप अपने पशुओं के ज़रूर रखें। यदि कट फट भी जाते हैं और यदि बहुत ही ज़्यादा यदि दिक्कत है तो वहाँ पर आप उसमें गोज का भी प्रयोग कर सकते हैं, बैंडेज भी आप लगा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा यदि दिक्कत हो जाती है तो। लेकिन बैंडेज क्या है कि ज़्यादा समय तक वहाँ पर टिक नहीं पाती है, तो आप वहाँ पर आप इन ऑइंटमेंट का ही प्रयोग करें और जो कोई पाउडर जो मैंने बताया इससे बिना इंजेक्शन के द्वारा भी पशु के घाव ठीक हो जाए। यदि इन इससे ठीक नहीं हो रहे हैं तो कौन से ऐसे इंजेक्शन लगाना चाहिए उनके बारे में मैं आपको आने वाले समय वीडियो बना दूंगा। तो वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक वेटरनरी उनके साथ शेयर करें। इसी तरह से वीडियो देखते रहें और मेरी वीडियो को आप लाइक भी करें। थैंक्स, धन्यवाद।